नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में रैखिक बहुपद, द्विघात बहुपद, त्रिघात बहुपद के शून्यक और गुणांकों के बीच संबंध की चर्चा करेंगे। देखिए, एक रैखिक बहुपद ले लेते हैं, चार एक्स प्लस तीन, ठीक है। देखिए इसको पी एक्स से प्रदर्शित करते हैं। देखिए इसका शून्यक निकालेंगे तो देखिए इस बहुपद के बराबर शून्य लिख देंगे और इसको हल करेंगे तो शून्यक प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसको इधर लाएंगे तो ये प्लस में है तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये गुना में ये बट्टे में हो जाएगा, तो x बराबर माइनस तीन बटा चार ये शून्यक प्राप्त हो गया, ठीक है। यानी इस बहुपद का ये शून्यक है। शून्यक क्या होता है, यानी x का वह मान, यानी x के जगह रख देंगे तो ये बहुपद शून्य के बराबर हो जाएगा। देखिए जैसे चार एक्स प्लस तीन, देखिए x के जगह इसको रखेंगे माइनस तीन बट्टा चार प्लस तीन, देखिए ये चार चार कट जाएगा, माइनस तीन प्लस तीन ये भी कट जाएगा, तो ये क्या प्राप्त हो गया, शून्य, ठीक है। यानी x का वह मान या x के जगह पर रखेंगे तो ये बहुपद शून्य के बराबर हो गया, तो ये शून्यक हो गया, ठीक है। यानी माइनस तीन बटा चार इस बहुपद का शून्यक प्राप्त हो गया। अब देखिए x बराबर, देखिए तीन क्या है, अचर पद है, देखिए अचर पद, ठीक है, और यहाँ माइनस है तो यहाँ लिखेंगे माइनस, और चार क्या है, देखिए x का गुणांक है, ठीक है, तो x का गुणांक, ठीक है। तो देखिए शून्य का सूत्र सूत्र प्राप्त हो गया, माइनस अचर पद बटा x का गुणांक, ठीक है। देखिए शून्यक और गुणांकों के बीच ये संबंध है, ठीक है, इसको आपको याद रखना। देखिए रैखिक बहुपद का व्यापक रूप, देखिए ए एक्स प्लस बी और ए बराबर शून्य नहीं है, ठीक है। देखिए तो इसका शून्यक क्या होगा, माइनस बी बट्टा ए, ठीक है। देखिए माइनस अचर पद, ये क्या अचर पद है, माइनस बी, और देखिए x का गुणांक, यानी x का गुणांक क्या है, ए, तो ये शून्यक प्राप्त हो गया, ठीक है। यानी शून्यक का सूत्र हो गया x बराबर माइनस बी बट्टा ए। देखिए कुछ उदाहरण देखिए इसको समझाने का कोशिश करते हैं। देखिए देखिए इसका शून्यक निकालेंगे तो देखिए x बराबर, देखिए अभी सूत्र बताएं, देखिए अचर पद माइनस अचर पद यानी ये क्या हो जाएगा माइनस तीन बट्टा x का गुणांक, तो x का गुणांक क्या है यानी a, ठीक है। देखिए माइनस बी बट्टा ए बोले या x का गुणांक, ठीक है, यानी a के बदले आप x का गुणांक यहाँ सोच सकते हैं, तो ये हो गया शून्यक, ठीक है। देखिए इसका शून्यक निकालेंगे तो देखिए x बराबर, देखिए इसको इस प्रकार सोचें, दो एक्स प्लस क्या है, देखिए इसका व्यापक रूप को देखिए ए एक्स प्लस बी, तो इसको इस रूप में लिख दिए, ठीक है। तो देखिए माइनस में है तो देखिए माइनस अचर पद होता है, तो देखिए माइनस में है और x का गुणांक, x का गुणांक यानी a दो है, तो देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी तीन बट्टा दो इसका शून्यक प्राप्त हो गया, ठीक है। और इस बहुपद का शून्यक माइनस तीन बट्टा दो, यानी इसके जगह पर देखिए इसके जगह पर माइनस तीन बट्टा दो और ये प्लस तीन, देखिए दो दो कट जाएगा और ये माइनस तीन प्लस तीन ये भी कट जाएगा, यानी क्या प्राप्त होगा शून्य, ठीक है। तो इस बहुपद का ये शून्यक है। देखिए इसका देखिए शून्यक निकालेंगे तो x बराबर देखिए माइनस में तो इस प्रकार लिखेंगे माइनस अचर पद, ठीक है, ये माइनस सूत्र में और यहाँ देखिए अचर पद माइनस में है तो यहाँ माइनस लिख दिए, x का गुणांक ये भी माइनस में है, तो देखिए माइनस माइनस क्या होगा प्लस हो जाएगा बट्टा माइनस दो, देखिए ये माइनस ऊपर चला जाएगा यानी माइनस तीन बट्टा दो हो जाएगा। देखिए माइनस ऊपर कैसे जाता है, इसे तीन बट्टा दो ये माइनस है, इसको भी माइनस एक से गुना करेंगे और इसको भी माइनस एक से गुना करेंगे, यानी ऊपर नीचे दोनों को एक ही संख्या से गुना करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए ये माइनस तीन हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस, तो ये तीन बट्टा दो हो गया यानी माइनस तीन बट्टा दो, तो इस प्रकार ये नीचे का ये माइनस चिन्ह ऊपर चला जाता है, ठीक है। अब देखिए इसका मान यहाँ रखेंगे यानी x के जगह रखेंगे तो देखिए इसको गुना करेंगे तीन दूनी छः, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, और इसको काटेंगे दो तिया छः कट जाएगा तो तीन माइनस तीन ये शून्य प्राप्त हो गया, ठीक है। यानी x का हुआ मान यानी इसके जगह पर रख देंगे तो ये बहुपद शून्य के बराबर हो जाएगा, तो ये शून्यक होगा, तो ये शून्यक निकल गया। उसी प्रकार इसका शून्यक निकालेंगे तो देखिए माइनस अचर पद बटा एक्स का गुणांक माइनस दो, तो ये माइनस माइनस कट जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा तीन बटा दो, इसका आंसर प्राप्त हो गया, ठीक है। यानी देखिए इसके जगह रखेंगे तीन बटा दो प्लस तीन, तो देखिए तीन दूनी छः, ये माइनस छः बट्टा दो, ये प्लस तीन, इसको काटेंगे तो तीन दूनी छः कट जाएगा, तो ये माइनस तीन प्लस तीन ये भी कट जाएगा, यानी शून्य प्राप्त हो गया, ठीक है। अब देखिए द्विघात बहुपद को थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए द्विघात बहुपद व्यापक रूप में ले लिए, ठीक है। देखिए द्विघात बहुपद के अधिक से अधिक दो शून्यक होता है, ठीक है। तो मान लिए, माना इसके दो शून्य शून्यक अल्फा और बीटा, ठीक है, दो शून्यक मान लिए अल्फा और बीटा। देखिए शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बट्टा ए, यानी देखिए अल्फा और बीटा इसका योग के बराबर होता है ये, यानी इसको बोल सकते हैं देखिए माइनस एक्स का गुणांक बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक। देखिए बी क्या है, देखिए एक्स का गुणांक है, ठीक है, ये माइनस में होगा, और ए देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक है, ठीक है। तो देखिए शून्यकों का योग और गुणांकों में ये संबंध है, ठीक है, इसको याद रखना, यानी इतना यानी योग करेंगे इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। आगे इसको हम लोग सत्यापित भी करेंगे। देखिए शून्यकों का गुणनफल, देखिए अल्फा प्लस यानी अल्फा गुना बीटा, ठीक है, बराबर होता है सी बट्टा ए, यानी सी क्या है, देखिए अचर पद है, ठीक है, और ए है देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। तो इस सूत्र को आपको याद रखना है। देखिए इसका आगे जांच भी करेंगे। देखिए एक बहुपद ले लेते हैं। देखिए इसका शून्यक निकालेंगे तो देखिए इस बहुपद के बराबर शून्य कर देंगे। देखिए दो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः बराबर शून्य। देखिए पहले हम लोग शून्यक निकालें, देखिए यहाँ शून्यक निकालें तो इस बहुपद के बराबर शून्य लिख दिए, ठीक है। तो उसी प्रकार देखिए इस बहुपद के बराबर यहाँ शून्य लिख दिए। अब देखिए इस बहुपद का गुणनखंडन करेंगे, ये क्लास नाइन में हम लोग सीख चुके हैं, इस मध्य पद को विभक्त करके, ठीक है। तो देखिए इसको थोड़ा समझा देते हैं। देखिए दो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः, देखिए ये गुना होता है एक्स स्क्वायर का, देखिए ये गुणांक है, ये दोनों को गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, यानी बारह, देखिए दो छक बारह, ठीक है। अब देखिए बारह का ऐसे गुणनखंड युग्म ढूंढना है जिसे देखिए एक बारह, यानी गुना करने पर बारह हो, ठीक है, यानी एक गुना बारह। देखिए दूसरा युग्म दो और छः, यानी इसको भी गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो गुना छः बारह होगा, और तीन चार, यानी तीन को देखिए तीन गुना चार कितना होगा बारह, यानी देखिए बारह के ऐसे गुणनखंड के युग्म ढूंढे, इसका गुना करने पर बारह हो रहा है, ठीक है। अब देखिए ये मध्य पद में कितना है, आठ है, ठीक है। देखिए यानी ऐसे युग्म ढूंढना है, देखिए इस इसका चिन्ह देखिए ये प्लस है, ठीक है। तो देखिए ऐसे युग्म ढूंढना है योग करने पर आठ होना चाहिए, ठीक है। यहाँ प्लस है तो योग करने पर आठ, देखिए कौन सा युग्म में होगा, यानी गुना करने पर बारह और जोड़ने पर आठ होना चाहिए। तो देखिए इसमें तो नहीं होगा, जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा, चार तीन सात, इसमें नहीं होगा। इसमें देखिए दो और छः जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा और गुना करेंगे तो बारह हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए दो एक्स स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं दो एक्स प्लस छः एक्स प्लस छः, ठीक है। यानी देखिए इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं। देखिए दो और छः को जोड़ेंगे इतने होगा और ये माइनस है, ठीक है, यानी इतना को हम इस रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। यानी दो और छः जोड़ेंगे तो आठ होगा और गुना करेंगे तो बारह, दो छः बारह, ठीक है। तो देखिए इसको लिख देंगे दो एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस दो एक्स और ये माइनस ई प्लस माइनस छः एक्स प्लस छः, ये हो जाएगा, ठीक है। यानी हम इसको इस रूप में लिख सकते हैं और इसको इस रूप में लिख सकते हैं। देखिए पल, देखिए माइनस प्लस क्या होगा, माइनस और माइनस प्लस माइनस, तो यहाँ लिखेंगे दो एक्स माइनस छः एक्स, चाहे आप इसको पहले लिख दिए इसको बाद उससे कोई दिक्कत नहीं, छः एक्स माइनस दो एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इस दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, देखिए दोनों में देखिए दो एक्स ये कॉमन आ रहा है, तो देखिए दो एक्स स्क्वायर, इसमें एक एक्स बाहर आ गया, यानी देखिए दो गुना एक्स गुना एक्स, तो ये बाहर आ गया तो एक्स बचेगा, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे एक्स, और ये देखिए यहाँ बाहर आ गया तो यहाँ क्या बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। देखिए यानी इसको गुना करेंगे तो यही प्राप्त हो जाएगा, दो गुना एक्स, दो एक्स स्क्वायर, और इसको गुना करेंगे तो यही प्राप्त होगा माइनस दो एक्स, ठीक है। अब इसी को यहाँ लिख दीजिए एक्स माइनस एक, ठीक है, यहाँ जो है इसी को यहाँ लिख देंगे। अब देखिए एक्स को किससे गुना करेंगे, छः होगा, छः से। अब ये माइनस है तो यहाँ माइनस चिन्ह देंगे, देखिए माइनस प्लस माइनस, और देखिए माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये गुणनखंड देखिए, अब देखिए इसमें और इसमें दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, माइनस एक्स और एक, ठीक है। और देखिए इस ये बाहर आ गया तो ये क्या बचा, दो एक्स, और ये बाहर आ गया तो ये क्या बचा, छः बचा, ठीक है, बराबर शून्य, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इस बहुपद का ये गुणनखंडन प्राप्त हो गया, ठीक है। देखिए गुणनखंडन क्या होता है, जैसे आठ को लिखेंगे दो गुना चार, तो ये एक साथ में पूरे को बोलेंगे गुणनखंडन, और इसको अकेले बोलेंगे गुणनखंड, और इसको भी बोलेंगे गुणनखंड। तो देखिए इस बहुपद का इसको एक साथ में बोलेंगे गुणनखंडन, ठीक है, और ये इसको बोलेंगे गुणनखंड, और इसको भी बोलेंगे गुणनखंड। तो यहाँ दो गुणनखंड प्राप्त हो गया, ठीक है। तो देखिए, तो ये देखिए दोनों को शून्य के बराबर कर देंगे, यानी x minus one बराबर शून्य या दो एक्स माइनस छः बराबर शून्य, ठीक है। तो देखिए x बराबर यहाँ क्या आ जाएगा, एक, यहाँ देखिए यानी x बराबर इधर लाएंगे तो ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, और ये बट्टे में दो, तो ये कितना हो जाएगा, यानी दो तिया छः कट जाएगा, ठीक है। तो देखिए x बराबर एक आ रहा है और यहाँ x बराबर तीन आ रहा है, ठीक है, यानी यहाँ दो शून्यक प्राप्त हो रहा है। तो देखिए शून्यक क्या होता है, यानी x का वह मान, ठीक है, यानी इसके जगह पर x के जगह पर रख देंगे तो ये बहुपद शून्य के बराबर हो जाएगा। यानी x बराबर यहाँ देखिए एक आ रहा और x बराबर तीन आ रहा, ठीक है, यानी एक रखेंगे तो ये बहुपद शून्य के बराबर हो जाएगा, तो ये शून्यक है, यानी x बराबर एक या x बराबर तीन, यानी तीन रख देंगे तो अभी ये बहुपद शून्य के बराबर हो जाएगा। तो इसका दो शून्यक प्राप्त है, x बराबर एक या x बराबर तीन, ठीक है। तो इसको बोल देते हैं, मान लेते हैं माना अल्फा बराबर एक, ठीक है, इसका नाम अल्फा बोल दिए। और देखिए इस शून्य को बोल दिए बीटा, ठीक है, इसको अल, अल्फा बोल दिए, इसको बीटा। अब देखिए इसका जांच करेंगे, अब देखिए जांच करेंगे अल्फा प्लस बीटा, यानी देखिए यहाँ क्या निकला, इसको एक माने अल्फा को, ये बीटा तीन, तो शून्यकों का योग करते हैं, एक प्लस तीन बराबर हो गया चार। तो देखिए यहाँ क्या है सूत्र, देखिए माइनस बी बट्टा ए, या अब इसको भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए माइनस बी यानी देखिए इस बहुपद के इसके साथ तुलना करेंगे इसके साथ, तो देखिए माइनस बी ये हो जाएगा आठ, ठीक है, और ये ए होगा, ये ए बी सी, ठीक है। तो देखिए ये, ये माइनस आठ, ठीक है, चलिए माइनस में है और ए कितना है दो, तो यहाँ दो लिखेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस, तो दो बाट देखिए आठ बट्टा दो यानी कितना निकल गया चार, यानी देखिए दोनों का योग किए दोनों शून्यकों का, तो यहाँ चार हो रहा है, यहाँ भी देखिए चार हो रहा है, ठीक है, यानी ये सत्यापित हो गया, यानी ये सत्य है, ठीक है। अब देखिए अल्फा गुना बीटा, तो एक गुना तीन बराबर क्या हो गया तीन। इसका सूत्र क्या है देखिए सी बट्टा ए, सी बट्टा ए, तो सी क्या है यानी छः है, ठीक है, अचर पद, और ए है कितना दो, तो इसको काटेंगे दो तीया छः, या वैसे काट सकते हैं एक दूनी तीन दूनी, तीन बट्टा एक यानी तीन ही होगा, एक से भाग देंगे। तो देखिए यहाँ भी कितना है शून्यकों का गुणनफल तीन है और यहाँ भी देखिए तीन आ रहा है, तो ये सत्यापित हो गया, यानी ये कथन सत्य है, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए त्रिघात बहुपद व्यापक रूप में ले लिए, ठीक है। देखिए त्रिघात बहुपद के अधिक से अधिक तीन शून्यक होता है, ठीक है। तो मान लिए, माना इसके तीन शून्यक अल्फा बीटा और गामा, ठीक है। तो देखिए इनके शून्यकों का योग करेंगे alpha plus beta plus gamma, ठीक है। तो इसका योग इसके बराबर होता है, यानी माइनस बी बट्टा ए के बराबर होता है। यानी देखिए माइनस बी, यानी बी क्या है एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, और ए क्या है एक्स क्यूब का गुणांक, ठीक है। यानी इसके देखिए इसका योग और इसके गुणांकों के बीच में संबंध यही है, ठीक है, यानी इसका योग करेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। और देखिए अल्फा बीटा गुना करेंगे, बीटा और गामा को गुना करेंगे प्लस गामा और अल्फा को गुना करेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा, यानी सी बटा ए, इस सूत्र को याद रखना है, ठीक है। और अल्फा गुना बीटा गुना गामा, तो इसका होता है माइनस डी बटा ए, यानी अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब का गुणांक, यानी ये संबंध है इसके गुणांकों में, ठीक है। यानी इसके गुणनफल और गुणांकों में ये संबंध है और योगफल और गुणांकों में ये संबंध है, ठीक है। आगे इसको सत्यापित भी हम लोग करेंगे उदाहरण पाँच में, ठीक है। ठीक है, वीडियो अंत करता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और इससे पहले जितने भी वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट पर जाके देख सकते हैं।